अलो अबरीबडी तिस इस शिवन दुवे फ्राम इंग्लिस किंग्डब तर्श्रा प्रेयाग्राज और आज जो हम लोग बात करने वाले हैं और स्पेशली हमारी जो टेट एक्जैम्स हुए हैं सारे लोग जो इस टेट एक्जैम में क्वालिफाई कर लिये हैं सबसे पहले उनको कंप्राइचुलेशन और साथी साथ अब हमनों बाते करते हैं इस टेट एक्जैम को क्वालिफाई करने वाले उन कंडिडिट्स से जो लोग सच में अब मेंस के लिए कुद को तयार कर रहे हैं देखना ये होगा कि मेंस के लिए हम अपने आपको कैसे तयार कर रहे है और कितना तयार कर रहे हैं क्योंकि हमें अब आध्यान में रखना पड़ेगा कि हमारा मेंस का जो परफॉर्मेंस है वह वाली फाइंड नहीं है बलकि मेंस का हमारा जो परफॉर्मेंस है वो हमारी मेरिट को मैंटेन करने या मेरिट को आगे ले जाने के लिए हैं तो हम चा यह भी जानना बहुत बहुत जरुए है हम आपको कुछ अपने खुर्सिंट के जरी यह बताने की कोशिश करेंगे कि आपकी प्रिपरेशन का क्या स्टैंडर चल रहा है पेहले हम आप सुस्वाल पूछेंगे और उसके बाद उन सवालों का हम आपको रिप्लाइ करेंगे और साथ ही साथ जो भी हमारे वीडियो को बाच कर रहे होंगे उन सवाल का एक honest answer अपना जरूर खुद को दे और अगर ज्यादा problem होती है तो आप हमसे हमारे comment box में comment करके अपने problems का solution पाने की कोशिश कर सकते हैं English Kingdom ने भी अपनी badge को launch किया है जो टेट मैंस exam के लिए preparation करा रहा है 22nd November से 5 hours daily classes के package के साथ जिसमें हर दिन 5 subject अलग अलग पढ़ाया जाते हैं जो लोग 5 hours daily और हर दिन 5 अलग subject को पढ़ना चाहते हैं जिसका target तीन दिन के अंदर पूरे आपके 15 subjects को cover करना है और इस तरह से तीन तीन दिन पर आपके हर 15 subjects को cover करना और प्लस हमारे हम test series भी शुरू हो रहा है जिसे हम class test series के रूप में तो इसी संदे से और अगला जो हमारा complete test series होगा वह next संदे के बाद से शुरू हो जाएगा बहुत तरह स्टूडेट्स हैं जिन्होंने already crack कर रखा है और खुद को prepare भी कर रखा है बट उन्हें खुद को test करने की ज़रूलत है वो भी हमसे contact कर सकते हैं test series के लिए जो हम इस संदे के बाद शुरू करने वाए हैं आप कैसे भी preparation कर रहे हैं लेकिन याँ बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपका जो यह merit है वो आपके सारे subjects के preparation पर debate करता है इसमें कोई भी subject छोड़ करा preparation मत करिएगा क्योंकि बहुत से students हैं जो Sanskrit से हैं लेकिन उनको English भी पढ़ना पढ़ रहा है English से हैं लेकिन संस्क्रैइट पढ़ना पढ़ रहा है है Math से हैं उनको Sanskrit भी पढ़ना पढ़ रहा है या Arts के हैं फिल्मी Math पढ़ना पढ़ रहा है हम सारी चीजहों को पढ़ेंगे ताकि हमारी merchant better से better होती रहे क्योंकि हमें हर एक मांक से अपने साथी को ही कॉम्टेट करके पीछे करना है और खुद को आगे लेख चलना है चलिए हमारे सवाल जिनका जवाब शायद आपको सही मार्ट दर्शन दे सकें या सही दर्शन से आपको अपनी तयारी को और एवेलेट करने के लिए तयार कर सकें जिसका मुल्याक करा कर सकें पहला सवाल है How many hours are you giving to your preparation? पहला सवाल ही है आप अपनी preparation के लिए अपनी तयारी के लिए कितने hours कितने घंटे दे रहे सवाल कितने घंटे दे या कितने hours नहीं होता है बट यह आपा जरूर होती है कि जब हमारे पास almost 42-44 days का ही टाइम है ऐसे वक्त में जब टाइम कम है और prepare बहुत ज़्यादा करना है study बहुत ज़्यादा करना है तो उसमें यह हमाइने रखता है कि सच में आप अपने preparation को कितने hours दे रहें जैसा हमने कहा यह बात अपने आप से सवाल पुछेगा कि 24 hours में आप सच में कितने hours अपनी तयारी को दे रहें दूसरा हमारा question है What are you reading to crack test examination सवाल यह है कि हमारे कुछ students, कुछ competitors अपनी capacity पर यकिन करते है definitely आप सभी में capacity है तब ही आप competition करते है और वो पोशिश करते हैं कि किसी institution में न जाए बंकि वो इस्टेडी करें खुद को खुद से तयार करें there's no problem बहुत यच्छी बात है क्योंकि मैं मानता हूँ अगर एकलावी बनना है पर सवाल आपके सामने ये है what are you reading आप actually पढ़ कर पढ़ने का sense हमारा एक बार फिर से ये है कई हमारे पास आजकल मार्केट में material लिया है इतने धेर सारे material जिसमें raw material भी होता है misleading material भी होता है competition का हर जग़ पर इस्तर है कई बार गलत धंक से print हुई books भी market में आ जाते है students के पास time कम होता है इसलिए ऐसी किताबों को भी वह buy कर लेता है study कर लेता है और बाद में confusion में गलत reply या गलत answer कर लिया है सवाल अपने आप से पूछे कि सच में आप क्या पढ़ रहे हो क्या आप authentic पढ़ रहे हो क्या जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो वह material आपको कई जगे मिल जा रहा है अगर ऐसी चीज़ें है तो natural आप सही preparation कर रहे है लेकि अगर ऐसा है कि ऐसी बातें जो आप पढ़ रहे हैं वो बागी books में नहीं मिल रही है या institutions के notes में नहीं मिल रही है या institutions के teacher नहीं पढ़ा पार है या YouTube पर भी ऐसी बातें नहीं की जा रही है तो naturally आप वो खुद को या और खुद की reading policy को evaluate करने की ज़रूरत है वो ल्याकित करने की ज़रूरत है यह चलते हैं आप लोगो तीसरे अपने question यह How are you studying or preparing यह जितना जरूरी है कि आप क्या पढ़ रहे हैं और कितने time कितने घंटे पढ़ाए है उतना ही जरूरी है यह कहिए कि उससे कहीं ज़्यादा जरूरी होता है How are you studying खुद को आप तयार कर रहे हैं बट उस तयारी का standard क्या है standard हर examination को देखर किया रहत है हम जानते हैं कि हमारे date का जो standard है वो क्या है लेकिन हम competition में standard कुछ भी हो सकता है इस exam में भी हम लोगों ने देखा प्री में भी कुछ standard questions पूछे गए हाला कि कुछ जगों पर बहुत आसान questions थे कुछ जगों पर जैसे मैं जैसे subject में अच्छे questions भी पूछे है preparation का एक standard होना चाहिए जो इस level का हो कि आप जिस competition के लिए दैरी कर रहे हैं क्या सच में वह preparation वह study आपकी उसके काबिल है उस तयारी के जरीए आप उस exam को crack कर पाएग नहीं तो study करने के तरीके हम पढ़ने को बहुत चीने पढ़ लेते हैं लेकिन सच में हमारे questions कहा से उट सकते हैं और किस तरह से questions उट सकते हैं या भी पढ़ते वक्त अगर आप खुद पढ़ रहे हैं तो भी और सारे लोग जो पढ़ा रहे हैं वह भी या जरूर ध्यान देते रहें किसी भी topic के साथ कि अगर वह कोई topic पढ़ाते हैं या खुद से भी पढ़ रहे हैं तो या जरूर ध्यान दे कि उस topic पर किस तरह के questions उट रहे हैं और उन questions के क्या answer हो सकते हैं इससे आप एक सही preparation कर सके हैं आईए चुकर देखते हैं हम fourth question पर आते हैं have you joined an institution or coaching यह natural है कि अगर आप self study नहीं कर रहे हैं और आप अपने selection को लेकर के serious हैं तो आप किसी ने किसी institution को या coaching को तो जॉइन किये ही होगे आप सवाल यह है कि जिस institution को आपने join किया है क्या one institution आपका वरोसा जीत रहा है क्या सच में उस institution के द्वारा दिये गए material या continue किये गए classes से आप satisfied है इस तरह की चीजें आप अपने दिमाग में जरूर रखे institution का नाम बड़ा भी हो सकता है क्योंकि याद रखिये ज्यादातर students के साथ अगर cheat कोई करता है तो बड़े institutions वाले ही करते है मैं किसी बड़े institute की निंदारी कर रहा हूँ बट हमारे जो competitor हैं जिनका future इस तरह के preparation में लगाव होता है वो किसी ऐसी जगह का शिगार ना बजाए उनके लिए हमारा suggestion है कि आप अपने preparation को ऐस institution या ऐसे coaching के साथ मिल कर करें जो सच में आपके लिए reliable है जो सच में आपके साथ 24 hours वर करने के लिए तयार है अगरा question हमारा यह है Is your coaching covering all subjects from beginning यह बहुत ही जरूरी question क्योंकि ऐसा हो सकता है कि institutions आपको अलग अलग करणिंग बता कर के कि हम यह 15 days इस subject को चलाएंगे 10 days इस subject चलाएंगे पर क्या सच में आप इस तरह के questions को face करने के लिए तयार है तो सवाल यह होता है कि हमने जो भी institutions जोइन किये हैं बड़े या चोटे ड़सन्ट मेंडर लेकिन वहाँ पर एक सवाल जरूरा आपके दिमागे होना चाहिए क्या वह institutions आपके सारे subject from beginning से cover कर रहे हैं मतलब अगर वह आपको teach कर रहे हैं तो शुरू से ही आपके जो 15 subjects हैं around वह सारे 15 subjects को cover कर रहे हैं या यही cover करने की क्या policy है इस बात को जरूर द्याने कहीं ऐसा ना हो जाए कि वह किसी subjects पर ज्यादा emphasize करते रहे हैं ज्यादा focus करते रहे हैं और कुछ ऐसे subjects हो जाए जो बड़े short में आपको खत्म करने पड़े हैं या आप उनके लिए क्योंकि institution subjects को तीन दिन में भी पढ़ा सकते हैं शुरू से आपके सारे subjects को cover कर रहा है या नहीं या देखना बहुत जरूरी होगा आगरी question यह है Is the test being held regularly? क्योंकि हम यह जानते हैं कि हमारे पास time बहुत कम और इस कम time में हमें जहां पर अपने आपको prepare करना है वहीं पर अपनी preparation को check भी करना है क्योंकि हमारे पास इतना time नहीं होगा कि हम एक बाद पुद को prepare करें उसके बाद पुद को test करने के लिए तयार exam अभी तर जो decided है और 6th January ही है उसके पहले हमें prepare और अपने preparation को test दोनों कर लेगा होगा अगर आपका institution या आपका group या आप खुद अपने test को ले सक रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि बिन a test लिए आपकी confidence नहीं आने है कि आपने क्या पढ़िये हैं और अगर आपने कोई ऐसे institution नहीं जोईन किये हैं English Kingdom गत्रा अलाहबाद आपका वेलकम करता है जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि हम weekly test अगले संदे से ही शुरू कर रहे हैं तो जो लोग interested होंगे वो हमारे institution को ज़रूर जोईन कर सकते हैं या हमारे phone calls कर हमारे contact number पे हमसे contact कर सकते हैं इसके मामले में तो ये कुछ जरूरी question है जो सच में आपको खुद से पुछना होगा ताकि आप इस UPTIT के मेंस के exam में अपने preparation को सही दिशा दे सकें और अपने selection को पा सकें हमारे उमीद यह हैं कि आपको हमारा ये video जरूर एक सही guideline दे रहा होगा और आप इस video के जरीए अपने preparation को analyze जरूर करेंगे किसी भी तरह के problem के लिए contact करें English Kingdom गठ्रा अलहाबाद और contact करें हम से notes और classes के लिए भी Thank you, thank you very much for watching us Keep watching English Kingdom अलहाबाद